नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमन चौधरी और Success Plus Academy प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं farmers टीयर 2024 के बारे में, kisan andolan 2024 जो कि रिसेंटली फरवरी माह में ही शुरू हुआ, जिसमें पंजाब और हरियाणा के कुछ किसान संगठनों ने ये तय किया कि वो अपनी मांगों के साथ राजधानी Delhi की तरफ कूच करेंगे और सरकार का घेराव करेंगे और अपनी मांगों को सरकार से मनवाएंगे। अब इसमें बहुत सारी demands हैं, जिसमें एक डिमांड जो है वो MSP की है। ये MSP क्या होती है और ये किसानों को क्यों मिलनी चाहिए, इसकी हम यहाँ पे बात करेंगे और ये भी जानेंगे कि सरकार का क्या रुख है इनकी मांगों के ऊपर। अब आप ये भी जानते होंगे कि 2020-21 में भी एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक kisan andolan हुआ था, जिसमें तीन कृषि कानून जो सरकार लेके आई थी उसके विरोध में सरकार के खिलाफ किसानों ने धरने दिए थे बहुत बड़े स्तर पे, जिसके बाद सरकार को झुकना पड़ा और सरकार ने वो तीन कृषि कानून जो है उनको रिपील किया, उनको वापस लिया। साथ ही MSP की भी गारंटी भी उस समय उन्होंने हाँ करी थी, जिसको वो अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए। बहुत सारी सरकार के खिलाफ किसानों की जो हैं मांगे हैं और विरोध के कारण हैं, उनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अब आप एक बात जानते होंगे दोस्तों कि अगर फार्मर नहीं रहेगा तो फूड नहीं रहेगा। बहुत से लोग जो हैं वो जब किसान आंदोलन करते हैं तो ट्विटर फेसबुक पे किसानों के खिलाफ बहुत सारी भड़काऊ बातें लिख देते हैं बिना सोचे समझे उनके पक्ष को जाने। जब कोई भी आदमी विरोध करता है तो उसके पीछे उसका कोई ना कोई कारण तो होता ही है। अब जब सरकार ने इन किसानों के आंदोलन को रोकने के लिए पंजाब हरियाणा के बॉर्डर्स को सीज किया है और बड़े-बड़े बैरिकेड्स लगाए हैं, वाटर कैनन्स चलाए हैं, इवन इनके ऊपर गोलियां तक चली हैं और कुछ किसान उसमें मारे भी गए हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि किसान अपने घर से गोलियां खाने के लिए ऐसे ही निकल जाएगा। उसका कुछ तो कारण रहा होगा ना, कोई तो दिक्कत होगी उसके साथ, कहीं ना कहीं तो वो प्रताड़ित हो रहा होगा, कहीं तो वो स्ट्रगल कर रहा होगा, इसीलिए तो वो विरोध कर रहा है। कई लोग ऐसे ही कह देते हैं कि ये किसान नहीं है, तो क्यों है, कौन है वो लोग जो कि सिर्फ विरोध करने के लिए जा रहे हैं, सिर्फ गोलियां खाने के लिए जा रहे हैं? ऐसा नहीं होता है। किसान की स्थिति भारत में बहुत ही सोचने वाली है, बहुत दयनीय है। भारत का किसान दुनिया में आपको पता है कि सबसे ज़्यादा किसान जो है वो भारत में सुसाइड करते हैं। तकरीबन 150 से ज़्यादा किसान पर डे भारत में सुसाइड करते हैं। सबकी अपनी अपनी स्थितियां होती हैं, लेकिन उसमें सबसे बड़ा कारण उनकी आर्थिक स्थिति है। उसके अलावा भारत में किसानों की स्थिति बहुत दयनीय है। भारत में जो मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन है वो खेती करती है और उनका कंट्रीब्यूशन और उनके पास जो एक्सेशन है रिसोर्सेज का वो सबसे कम है। तो इसीलिए किसान विरोध करते हैं, अपने हक की लड़ाई लड़ते हैं। तो उनके हक की लड़ाई में उनकी जो मांगे हैं उनमें बहुत सी मांगे जो हैं वो वाजिब भी होंगी, बहुत सी आपको नाजायज़ भी लग सकती हैं, वो ठीक है, वो पॉइंट ऑफ व्यू है। बहुत सी मांगे हो सकती हैं आपको लगे कि ये तो इनअप्रोप्रिएट है, वो एक अलग इशू है, उनको उस तरह से ही उनका आकलन करना चाहिए। लेकिन जस्ट बिकॉज कोई विरोध कर रहा है, कोई हाईवे ब्लॉक है और या कोई विरोध की वजह से आपको थोड़ी सी परेशानी हो रही है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ पे बैठे लोग जो हैं वो गलत हैं या वो क्रिमिनल हैं, ऐसा नहीं होता है। तो उनके पॉइंट ऑफ व्यू को भी जानना ज़रूरी है और ये भी समझना ज़रूरी है कि उनकी स्थिति कैसी है। मैं एक वीडियो और भी आपके लिए ज़रूर लेके आऊँगा जिसमें मैं ये डिस्कस करूँगा कि भारत में किसानों की स्थिति over the period of time कैसी रही है, उनका कॉन्ट्रीब्यूशन कैसा रहा है। प्राचीन काल में भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, आपको पता होगा। सोने की चिड़िया क्यों कहा जाता था? यहाँ पे सोना तो निकलता नहीं था, इसलिए कहा जाता था क्योंकि भारत के अंदर अच्छे से खेतीबाड़ी होती थी और अच्छा खासा सरप्लस था एग्रीकल्चर का, जिसकी वजह से दुनिया भर की लगभग 30% जीडीपी का पूरा भारत से निकलता था। आज ऐसा नहीं है, भारत बहुत पीछे रह गया है उसमें, इतनी बड़ी इकोनॉमी, हालांकि हम अभी भी इकोनॉमी में पांचवें छठे नंबर पे हैं, लेकिन फिर भी किसानों की स्थिति बहुत नाजुक है। तो इसकी हम बात करेंगे किसी और वीडियो में, लेकिन अभी हम farmers protest 2024 के ऊपर फोकस करते हैं। तो 13 फरवरी को Kisan Mazdoor Morcha और Samyukta Kisan Morcha, इन दो संगठनों के किसान नेताओं ने ये तय किया कि वो Delhi की तरफ कूच करेंगे, अपनी मांगों को सरकार के सामने रखेंगे और MSP, जो कि Minimum Support Price जिसे कहा जाता है, उसके ऊपर वो सरकार से लिखित में एक लीगल guarantee लेंगे। अब ये MSP क्या है आगे इसकी बात करेंगे। और दूसरी एक और बड़ी डिमांड है कि किसानों के ऊपर जो लोन है उनको माफ़ किया जाए, वो भी कितने हैं क्या है उनकी भी आगे थोड़ी सी हम बात करेंगे। तो इसके बाद ये मोर्चा शुरू हुआ, लेकिन इसमें हमें क्या-क्या जानने की ज़रूरत है कि इनकी demands क्या हैं। Demands के साथ-साथ जो demands के बाद ऑब्वियसली सरकार के साथ इनकी मीटिंग्स हुई, वो मीटिंग्स फेल क्यों हो रही हैं और सरकार का रुख क्या है MSP जैसे विषयों के ऊपर। तो ये हमारे की क्वेश्चंस भी रहेंगे। अब ये मार्च अभी तक कैसे प्रोग्रेस किया है इसकी भी बात कर लेते हैं। जब किसान अपने ट्रैक्टर ट्रॉली, अपने खाने पीने के सामान को लेकर Delhi की तरफ कूच करने लग गए, पंजाब से हरियाणा के रास्ते होते हुए इन्होंने ये तय किया, तो इंटर स्टेट बाउंड्री जो है हरियाणा पंजाब की, वहाँ पे शंभू अंबाला बॉर्डर और खनौरी जिंद वाला जो बॉर्डर है, जहाँ पे जो हाईवेज हैं, उनको रोकने के लिए सरकार ने मल्टी लेयर बैरिकेडिंग कर दी। पुलिस की तरफ से ऑब्वियसली ये बैरिकेडिंग कराई गई, जिसमें iron nails, barbed wire, concrete barricades, blocks और ट्रेंच, एंटी राइट्स व्हीकल्स, इन सभी को इंस्टॉल यहाँ पे कर दिया गया। टीयर गैस, आंसू गैस जो वो है, ड्रोन्स वगैरह, ये सब चीज़ें यहाँ पे, वाटर कैनन्स वगैरह सब कुछ लगा दिया गया, जिसकी वजह से पुलिस और फार्मर्स के बीच में कुछ क्लैशेज भी हुए। तो इस तरीके की बैरिकेडिंग लगाई गई और लंबी दूरी तक जो है हाईवेज को ब्लॉक कर दिया गया कि किसान जो है वो Delhi तक मार्च ना कर पाए।
जिसकी वजह से किसान भी जो हैं थोड़े से यहाँ पे अग्रेसिव हुए। उनका भी ये था कि हमें Delhi तक पहुँचना है। उसके बाद पुलिस की तरफ से कुछ लाठीचार्ज और कुछ गोलीबाजी भी की गई, जिसमें एक किसान की यहाँ पे मृत्यु हो गई उस गोली लगने की वजह से, जो बुलेट है वो उसके हेड में लगी। उसके अलावा भी अभी तक कुछ आंकड़े ऐसे आ रहे हैं कि चार किसानों की डेथ हो चुकी है अभी जो रिसेंटली kisan andolan शुरू हुआ उसमें भी। तो किसान मारे जा रहे हैं, मरे जा रहे हैं एक आंदोलन में। कारण क्या है, मांगे क्या हैं? तो मांगों के लिए ये दो पेज उन्होंने पेश किए थे, Samyukta Kisan Morcha और Kisan Mazdoor Morcha ने। तो इन्होंने ये कहा कि ये हमारी दस मांगे हैं, इसको अब तोड़ेंगे तो यहाँ पे आपको दो मांगों इसी में से निकल के आ जाएंगी, तो बारह लगभग मांगे हैं जिसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट जो डिमांड है वो है MSP की, Minimum Support Price. ये Minimum Support Price होती क्या है, सबसे पहले तो आपको ये पता होनी चाहिए। MSP वो प्राइस है जिसके ऊपर सरकार किसानों से जो प्रोडक्ट खरीदती है, मतलब उनसे जो ग्रेन्स खरीदती है, ऑयल ग्रेन्स खरीद ग्रेन्स खरीदती है, फूड ग्रेन्स खरीदती है या किसी भी तरीके का प्रोडक्शन खरीदती है, वो कितने पैसे पे खरीदेगी, मिनिमम रेट क्या होगी। बेसिकली अगर सरकार ये कहती है कि आप गेहूं बेचते हैं, किसान गेहूं बोता है, तो किसान को चाहे कुछ भी चल रहा हो मार्केट में, लेकिन किसान को पच्चीस सौ रुपये पर क्विंटल मिलेंगे गेहूं के, ठीक है, पर क्विंटल मिलेंगे, और सरकार इसको खरीदेगी, सरकार की मंडियों में जाके वो बेच सकता है। तो ये जो गारंटी है ये MSP guarantee होती है, बेसिकली Minimum Support Price. हम मिनिमम इतने पैसे में तो आपसे ये ग्रेन खरीदेंगे ही खरीदेंगे, इसके ऊपर आपका जो डिमांड एंड सप्लाई जो ग्राफ वगैरह है और वो जो फोर्सेस हैं उसका कोई लेना देना नहीं रहेगा, हम आपको पच्चीस सौ रुपये पर क्विंटल देंगे ही देंगे। ये अगर सरकार तय कर ले तो वो क्या हो जाएगी, Minimum Support Price हो जाएगी। MSPs के अंदर आज के समय तकरीबन बाईस क्रॉप आती हैं, जिसमें प्राइमरी ग्रेन्स भी आती हैं, पल्स दालें भी आती हैं, कुछ ऑयल सीड्स भी आते हैं, पैडी कोबरा, ये सब आते हैं। लेकिन MSPs में होने के बावजूद भी भारत में बहुत कम से कम किसानों को MSP के ऊपर अपने प्रोडक्ट्स को बेचने का लाभ मिलता है, बेनिफिट मिलता है। क्यों? सरकार ने तय कर दिया कि भाई पच्चीस सौ रुपये पर क्विंटल के हिसाब से गेहूं खरीदेंगे, लेकिन मंडियों में जाते हैं तो किसानों से उतने रुपए में नहीं ली जा रही है। चाहे बाजरे की बात हो, गेहूं वगैरह कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको फिर भी आप ठीक ठाक पैसे मिल जाते हैं। कुछ फूड ग्रेन्स ऐसे हैं जिसमें जिसकी MSP प्राइस तो मान लीजिए अठारह रुपये है पर केजी के हिसाब से, लेकिन बेचना पड़ रहा है छः रुपये पर केजी के हिसाब से। किसी के है तो पच्चीस रुपये, बेचना पड़ रहा है ग्यारह बारह रुपये के हिसाब से। क्यों? क्योंकि उनको ये जो मंडियां हैं और ये जो सिस्टम है इसको पूरी तरह से ढंग से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है सरकार के द्वारा। तो MSP एक बहुत बड़ी जो है नीड है किसानों की, और सरकार इसको नहीं लागू करवा पा रही है। और इसके ऊपर सरकार का जो आगे मैं आपको वो भी बताऊंगा कि उनका क्या है इसके ऊपर विचार, ठीक है। तो पिछला जो एजिटेशन हुआ था दो हज़ार बीस इक्कीस में जो kisan andolan हुआ था, उसमें तीन कृषि कानूनों को वापस लेने के साथ साथ MSP की जो मांग है उसे भी स्वीकार किया था सरकार ने।
अब आप ये सोचेंगे कि अगर किसानों को MSP मिल गई हर एक फूड ग्रेन के ऊपर तो महंगाई नहीं बढ़ जाएगी? तो आप बताइए कि महंगाई अभी नहीं बढ़ी हुई है क्या? आप ये देखिए मंडी का भाव गेहूं का कितना है, बाईस सौ इक्कीस रुपये पर क्विंटल, तेईस सौ मान लीजिए मैक्सिमम कितना है, तेईस सौ रुपये पर क्विंटल के हिसाब से गेहूं मंडी में खरीदी जा रही है, ठीक है। लेकिन जब आप मार्केट में जाते हैं और आशीर्वाद का दस किलो का आटा खरीदते हैं, कोई दूसरा आटा भी खरीद लीजिए, मैं किसी एक प्रोडक्ट की बात नहीं कर रहा, तो तकरीबन कितने रुपए में मिलता है वो आपको? चार सौ चालीस रुपये का दस किलो का कट्टा मिलता है, चार सौ चालीस। लिखा रेट क्या है? पाँच सौ चालीस। साथ में आपको ये भी कह दिया कि हम आपको बीस परसेंट का यहाँ पे तकरीबन क्या दे रहे हैं, ऑफ दे रहे हैं। तो ऑफ मत दो भाई, ऑफ क्यों दे रहे हो, एहसान क्यों कर रहे हो? आपने तेईस सौ रुपये पर क्विंटल की गेहूं को आटे में पीस के एक थैली में पैक करके कितने के हिसाब से बेचने की कोशिश चाह रहे हैं आप? चार सौ चौवालीस रुपये पर केजी के हिसाब से बेच रहे हैं तेईस रुपये पर केजी वाली गेहूं को। कितने आटा पीस के उसकी रेट कितनी बढ़ गई? इक्कीस रुपये। महंगाई नहीं है क्या? एक आटा जिसकी कीम, एक गेहूं जिसकी कीमत तेईस रुपए पर केजी है, उसको पीसते ही थैली में पैक करके बेचने में कितनी रेट हो गई? चौवालीस रुपए पर केजी। अब आप कहेंगे कि भाई ये जो कंपनी है इसके भी तो एक्सपेंस होंगे, इतने एक्सपेंस होते हैं क्या, इतने ज़्यादा कि मतलब एक केजी में इक्कीस रुपए बढ़ गए, डबल हो गई प्राइस? ऐसा नहीं होता है। आप मार्केट में कभी निकलिए, दस किलो आटा पिसवाने के लिए जाइए, दस बीस रुपए में आपको वो पीस के दे देगा, ठीक है। और वो जो उसकी पैकिंग है उसके दस रुपये पाँच, उसके दो पाँच रुपये और मान लीजिए, इतना ही लगता है। तो पर केजी के हिसाब से अगर आप निकल के आएंगे तो ये अगर पच्चीस सौ में भी बेचेंगे ना तो भी मुनाफा ही कमाएंगे। पच्चीस सौ का ये अगर ढाई सौ का आटा बेचेंगे, दो सौ साठ का, दो सौ सत्तर का बेच लीजिए, तीन सौ का बेच लीजिए, लेकिन क्या चार सौ चालीस का? इतनी महंगाई है। तो आप ये सोचिए कि MSP तो सरकार देने के लिए राजी नहीं है, कहीं ना कहीं तभी तो नहीं मिल रही, वो इंप्लीमेंट नहीं कर पा रही है, लेकिन मैक्सिमम रेट कहीं पे तय नहीं है कि भाई महंगाई तो बढ़ती जा रही है, कॉर्पोरेट किसी भी चीज़ को कितने में ही बेचे, किसानों से ही लेके गेहूं के जो है पीस के आटे को पर केजी के हिसाब से इक्कीस रुपये पर केजी का मुनाफा कमा रहा है कॉर्पोरेट। आप जो चने बेचते हैं, चने किसान का बेटा होगा वो समझ पा रहा होगा कि वो उसका भाव क्या होगा आज के समय। कभी चार हज़ार बेचता है पर क्विंटल के हिसाब से, कभी पाँच हज़ार पर क्विंटल के हिसाब से बेचता है। मार्केट से जब चने की दाल खरीदते हैं तो वो कभी डेढ़ सौ मिलती है, कभी एक सौ चालीस मिलती है, कभी एक सौ अस्सी मिलती है, और उसको डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से बेचा जाता है। क्यों? क्योंकि कॉर्पोरेट के पास बड़े बड़े स्टोरेज हैं, इसलिए किसान के पास नहीं है, किसान उसे अपने पास होल्ड नहीं रख सकता इसलिए। या फिर कॉर्पोरेट ये कहता है कि हमारे तो खर्चा ही इतना लग जाता है इसको पीसने का, हमें इतना भी नहीं पता है क्या कितना लग जाता है। उसके बाद Minimum Support Price नहीं देने के बाद भी ये इतने महंगे पे बेचते हैं, इसका मतलब महंगाई भी बढ़ रही है, किसान को भी उसका हक नहीं मिल रहा है मिनिमम जितना मिलना चाहिए। तो ये चीज़ इसके लिए किसान विरोध करेगा कि नहीं? तो किसानों की अभी मांग क्या है कि हमें मिनिमम गारंटी दे दो MSP की, कि जितना हमारा खर्चा लगता है ना किसी चीज़ को बोने से लेके उसको काटने तक, उसको ग्रेन को पकाने तक, उसका 1.5 टाइम्स तो हमें मिले। बेसिकली ये कहना चाह रहे हैं कि अगर एक गेहूं है, उसे बोने से लेके उसका बीज, उसकी बुआई, उसकी लेबर, उसकी कटाई और उसके और निकालना तक जो है, मान लीजिए 2000 पर क्विंटल के हिसाब से पैसा लग जाता है, तो कम से कम हमें 3000 तो दे दो, 1.5 तो दे दो, इतना तो दो ताकि हम भी सस्टेन कर पाएँ कि हमने साल भर मेहनत करी है, 2000 रुपये जेब से लगाए भी हैं और हमें 3000 भी नहीं मिल रहे, तो हमें क्या मिल रहा है। ठीक बात है, ये इन्होंने कहा। दूसरी बात कि दूसरी जो डिमांड है इनकी वो ये है कि 2020-21 में जो किसान आंदोलन हुआ था उसमें तकरीबन 750 किसान जो है वो मारे गए और कई हज़ारों की संख्या में किसानों के ऊपर क्या है केस फाइल किए गए प्रोटेस्ट के दौरान। तो उन सभी पीड़ित किसानों को कंपनसेशन मिलना चाहिए और उनके बच्चों को जो मारे गए उनको गवर्नमेंट जॉब मिलनी चाहिए, उनकी फैमिलीज़ को। अब कहीं ना कहीं ये डिमांड आपको एक्सेसिव लग सकती है, एक्स्ट्रा लग सकती है कि उनको कैसे गवर्नमेंट जॉब दिया जा सकता है, इतने लोगों को कैसे गवर्नमेंट जॉब मिलेगी या कितना कंपनसेशन मिलेगा, क्या होगा। तो अलग-अलग तरीके की यहाँ पे कंपनसेशन और अलग-अलग तरीके की डिमांड है, लेकिन उनको जस्टिस मिलना चाहिए। जस्टिस तो हर आदमी को ही मिलना चाहिए, हर एक सिस्टम में रहने वाले व्यक्ति को ही मिलना चाहिए। तो उनके जस्टिस के लिए ये बात है। अब सरकार इसके लिए कितनी बात करती है, कितना उनको किस तरह से जस्टिस देने की बात करती है, वो आगे देखने वाली बात होगी। यहाँ पे कुछ डिमांड्स हो सकता है आपको लगे कि ये तो बहुत ज़्यादा बोल दिया, इतना तो नहीं होने वाला है, इतना ना सरकार मानने वाली है और ये इनअप्रोप्रिएट भी है, आपको ऐसा लग सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लगे तो आपका अपना ओपिनियन भी है, उनका अपना ओपिनियन भी है, जो चीज़ इनअप्रोप्रिएट होगी उसे स्वीकार नहीं भी किया जाएगा, ये भी तय है। अब तीसरी जो डिमांड है, जैसे कि ये जो डिमांड है मुझे नहीं लगता कि ये स्वीकार करी जाएगी और हो सकता है हो भी जाए, क्योंकि नहीं ये तो यहाँ से तो नहीं होगी, लेकिन दुनिया भर में कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं कि भाई डब्ल्यूटीओ जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है उससे india को क्विट कर लेना चाहिए। क्यों कर लेना चाहिए, इसकी बात क्या है, कारण क्या है? क्योंकि डब्ल्यूटीओ एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ट्रेड को बैलेंस रखने के लिए प्रावधान जारी करता है, जिसमें कुछ ऐसे प्रावधान भी होते हैं कि इंपोर्ट्स के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगा सकती कोई सरकार, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे ड्यूटी नहीं लगा सकती, ठीक है। उसके अलावा अपने किसानों को सब्सिडीज़ नहीं दे सकती, उनको ज़्यादा फ़ायदा नहीं पहुंचा सकती, इस तरीके की चीज़ें, ताकि फेयर कंपटीशन रहे मार्केट में। अब ये जो डब्ल्यूटीओ ऑर्गेनाइजेशन है इसके ऊपर कई बार इस तरीके के आरोप लगते हैं कि ये कहीं ना कहीं कैपिटलिज्म की तरफ झुका हुआ है और सोशलिज्म की तरफ बिल्कुल नहीं है। इसके सोशलिस्ट पॉलिसीज़ और जो पिछड़े हुए संगठन हैं, पिछड़े हुए जो ग्रुप हैं, पिछड़ी हुई जो कम्युनिटीज़ हैं, उनको किसी तरीके का सहारा देने के लिए इसमें कोई प्रावधान नहीं है।
तो इसलिए क्विट कर देना चाहिए, ऐसा किसानों की मांग है। और कहा है कि इंक्रीज करना चाहिए इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस, बाहर से आने वाले गुड्स जो हैं, एग्रीकल्चरल कमोडिटीज़ हैं, उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाने चाहिए, उनके ऊपर हैवी ड्यूटीज़ लगानी चाहिए और भारतीय किसानों को समर्थन देना चाहिए और भारतीय सरकार को भी इंडियन फार्मर से ही सभी तरीके के जो है फूड कमोडिटीज़ को खरीदना चाहिए और भारत की नेशनल फूड सिक्योरिटी को प्रायोरिटाइज करना चाहिए। बाहर के नहीं, बाहर के ग्रेन्स खरीद खरीद के नहीं, बल्कि भारतीय जो किसान जो बना रहे हैं, उगा रहे हैं, उन्हीं को खरीदना चाहिए और डब्ल्यूटीओ को छोड़ देना चाहिए। ये इनकी डिमांड है। अब डब्ल्यूटीओ को छोड़ना आसान काम नहीं है। डब्ल्यूटीओ को छोड़ने के भारत को बहुत सारे नुकसान भी हो सकते हैं। तो ये डिमांड जो है लगता नहीं है कि स्वीकार करेगी सरकार, स्वीकार्य है इजीली। कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे दिक्कत वाली बातें हैं। चौथी जो डिमांड है वो है कि किसानों के ऊपर और लेबर कम्युनिटीज़ के ऊपर जो लोन्स हैं उनको माफ़ किया जाए, जिनको सरकारें अलग-अलग जगहों पे जब अपने सरकार बनाने का टाइम आता है, चुनाव आना आने वाला होता है, तब तो ये मांग कह देती है कि हम आपके सारे लोन माफ़ कर देंगे। ये आपको पता होगा कि राजस्थान में भी हुआ, पंजाब में भी हुआ, अलग-अलग स्टेट्स में, कर्नाटक में भी हुआ, जब किसानों से ये वादे किए गए कि आपके सारे लोन्स माफ़ हो जाएंगे, झूठे कोरे वादे थे, नहीं हुआ ऐसा कुछ। अब ये भी बात ठीक है कि हर आदमी का अगर सारा लोन माफ़ कर दिया जाए, चाहे वो कोई भी हो, तो क्या होगा? देश तो कंगाल हो जाएगा। देश में काम कैसे होंगे? क्योंकि सबके लोन माफ़ कर दिए तो लोगों, सरकार के पास तो पैसा ही नहीं बचेगा, लोन्स में डूब जाएगा देश और हर कोई पैसा लेके गवर्नमेंट बैंक से, गवर्नमेंट से लोन लेके वापस चुकाएगा ही नहीं। ऐसा तो नहीं होना चाहिए। तो फिर ये भी बात आपको पता होनी चाहिए कि सरकार ने पिछले पाँच सालों में तकरीबन दस लाख साठ हजार करोड़, दस पॉइंट छः लाख करोड़ रुपए का लोन माफ़ किया है कॉर्पोरेट के ऊपर से, जिसमें पचास परसेंट से ज़्यादा हैवी इंडस्ट्रीज़ का लोन था कि बड़े-बड़े जो उद्योगपति हैं उनका तो लोन माफ़ हो रहा है, लेकिन किसानों का लोन माफ़ करने की जब बात आती है तो सोशल मीडिया के अभियान चलाए जा रहे हैं और कह रहे हैं कि क्या है ये, क्या चाहते हैं कि पैसा ले तो लेते हैं लेकिन चुकाने के टाइम इनको जोर आता है। तो इस तरीके की जब बातें होती हैं तो यहाँ पे तो किसानों का गुस्सा आएगा ही कि भाई हम लोन चुका देंगे, कि आप कॉर्पोरेट का लोन तो माफ़ नहीं कर रहे हैं, उनका तो माफ़ कर रहे हैं, हमारा नहीं कर रहे हैं। दो हज़ार तेईस के फाइनेंशियल ईयर में ही तकरीबन तीन लाख करोड़ का बैंक लोन माफ़ किया है सरकार ने, ठीक है। Fifty percent of two point nine lakh crore का लोन जो है वो माफ़ किया है, जो बिग इंडस्ट्रीज से था। तो बैंक लोन तो है। अब आप एक और चीज़ कहिए, और भारत में किसानों के ऊपर लोन कितना है? तकरीबन हर एक किसान के ऊपर भारत में जो फार्मिंग हाउस होल्डिंग है उनके ऊपर तकरीबन चौहत्तर हज़ार एक सौ इक्कीस रुपये का लोन है एवरेज। दो हज़ार उन्नीस के डेटा के हिसाब से एनएसओ की रिपोर्ट में ये कहा गया, नेशनल, नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस जो एनएसओ है उसने कहा कि दो हज़ार उन्नीस के अकॉर्डिंग तकरीबन चौहत्तर हज़ार रुपये का, तो चौहत्तर हज़ार एक सौ इक्कीस रुपये का लोन हर एक।
हाउस होल्ड के ऊपर है एवरेज। अब पंजाब में ज़्यादा मिल जाएगा या कहीं हरियाणा में थोड़ा कम, उसके अलावा मध्य प्रदेश में कम मिल जाएगा, महाराष्ट्र में ज़्यादा मिल जाएगा, ये तो हर जगह वेरी करेगा एवरेज तो, ठीक है, स्टेट वाइज अलग है, ये कंट्री का है। अब ऐसा तो नहीं है कि हर एक किसान ये जो लोन है इसको चुकाने में समर्थ नहीं है, बहुत सारे ऐसे किसान हैं जो कि समर्थ हैं, वो लोन चुका सकते हैं, तो उनको चुकाना भी चाहिए, लेकिन माफ़ कैसे करेगी सरकार? तो आप ये बताइए, जब देश भर में इस तरीके से सब तरीके के सर्टिफिकेट बन जाते हैं, ओबीसी का एनसीएल सर्टिफिकेट बन जाता है, ईडब्ल्यूएस बन जाता है, यहाँ पे आपके बीपीएल कार्ड्स बन जाते हैं, तो किसानों के अंदर ऐसे कार्ड नहीं बन सकता क्या? किसान की स्थितियों का जायजा लेकर ये नहीं पता किया जा सकता क्या कि ये किसान चुका सकता है, ये नहीं चुका सकता, और ये आधा चुका सकता है, पूरा नहीं चुका सकता। उनकी स्थिति को देखते हुए कभी-कभी लोन माफ़ करना भी पड़ता है। कॉर्पोरेट में भी तो करते हैं आप, कॉर्पोरेट में भी तो आपने कुछ ना कुछ माफ़ करम रखे ही होंगे कि किसका माफ़ करना चाहिए, कितना करना चाहिए, क्यों करना चाहिए। तो क्या ये एग्रीकल्चर में नहीं हो सकता? हालांकि कुछ जगह माफ़ होते भी हैं लोन, ऐसा नहीं कि पूरा होता ही नहीं है, कुछ कुछ लोन माफ़ होते हैं, बीच बीच में उनको कुछ सब्सिडीज़ भी मिलती हैं, सब चीज़ें होती हैं। लेकिन फिर भी भारत में सबसे ज़्यादा किसान आत्महत्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? तो ये एक डिमांड है जिसको किस तरीके से सरकार मानती है, कितना मानती है, ये आगे देखने वाली बात होगी। तो लोन की माफ़ की बात हो रखी है। उसके बाद बात आती है कि लखीमपुर खीरी मसाकरे के विक्टिम्स को जस्टिस मिले। लखीमपुर खीरी मसाकरे, लखीमपुर के अंदर बीजेपी मिनिस्टर के जो स्टेट मिनिस्टर थे अजय मिश्रा टेनी, जो एक बड़े मिनिस्टर थे, उनका अच्छा खासा दबदबा था अपने क्षेत्र में। उनके बेटे आशीष मिश्रा उर्फ मोनू जिनका नाम था, उन्होंने क्या किया था, अपनी एस यू वी से 2021 में जो क्राउड प्रोटेस्ट कर रही थी फार्मर्स की, उसके ऊपर अपनी एसयूवी चढ़ा दी थी और चार किसान और एक जर्नलिस्ट उसमें मारे गए थे। रौंद दिया था बेसिकली लखीमपुर खीरी में किसानों को इस तरह से अपनी बड़ी गाड़ी के नीचे, ठीक है। उनको इलाहाबाद कोर्ट ने बेल देने बेल दे दी थी, उसके बाद उनको सुप्रीम कोर्ट ने उसे ओवरटर्न कर दिया। फार्मर्स उसके लिए प्रोटेस्ट कर रहे थे कि मिश्रा को अपनी पोस्ट से हटाया जाए, लेकिन अजय मिश्रा टेनी अपने पोस्ट पे बने रहे और बहुत सारी चीज़ें हैं। अभी वो केस चल रहा है, आशीष मिश्रा को कानून जो है अपने हिसाब से सज़ा देगा और किसानों की ये मांग है कि उनके उसको सज़ा मिले, साथ ही साथ जो किसान हैं उनको मुआवजा भी मिले अच्छा खासा, ठीक है, जो गवर्नमेंट जॉब भी मिले, इस तरीके की बातें हैं। फिर उसके बाद ये है कि जो पॉल्यूशन एक्ट है ये एग्रीकल्चर सेक्टर से एक्सक्लूड किया जाना चाहिए। अब ये बड़ा डिबेटेबल विषय है कि जो स्टेबल्स के बंद करने की वजह से पर्यावरण को नुकसान होता है, और जिसकी वजह से आप नवंबर दिसंबर में देखते हैं कि कितना सारा धुआं आता है Delhi की तरफ और शहरों की तरफ और बहुत सारा पॉल्यूशन की दिक्कत हो जाती है। किसान चाहते हैं कि उनको इस पॉल्यूशन एक्ट में स्टेबल्स को बर्न किया जा दिया जा, करने दिया जाए कि वो अपनी जो पराली है उसको जला पाए। हालांकि ये बात बड़ी दिक्कत वाली हो जाएगी क्योंकि इससे पॉल्यूशन होगा बहुत ज़्यादा, लेकिन सरकार को कुछ और रास्ता निकालना चाहिए कि उस स्टेबल को किस तरह से खाद में बदल जा बदला जा सकता है या कैसे गलाया जा सकता है या समय दिया जा सकता है, क्योंकि बर्निंग बर्न करके उससे काफ़ी पॉल्यूशन होगा। हालांकि पॉल्यूशन के और भी बहुत सारे कारण हैं, इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन हो रहा है उसको भी नहीं रोका जा रहा है और बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन स्टेबल बर्निंग का जो इश्यू है ये किसानों की मांग है, लेकिन पर्यावरण को ये नुकसान पहुंचा सकता है क्योंकि वो पर्यावरण जो है किसानों के लिए भी है, वो हर आदमी के लिए है। तो ये तो एक बड़ा चुनौतीपूर्ण बात है कि ये करना या ना करना। ये लखीमपुर वाली घटना है जिसके में अजय सिंह मिश्रा और उनके बेटे मोनू की यहाँ पे बात हो रही है, आशीष मिश्रा जिन्हें कहते हैं। सातवीं जो डिमांड है वो है कि इलेक्ट्रिसिटी एक्ट को रिपील किया जाए। इलेक्ट्रिसिटी एक्ट की से सरकार ने जो एक्ट लेके आई उसमें जो है किसानों को ये भय है कि कहीं ना कहीं उनको जो इलेक्ट्रिसिटी में सब्सिडीज़ मिलती हैं सिंचाई के लिए, जो ट्यूबवेल्स के लिए जो वो यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, उसको उनको ऐसा लग रहा है कि वो लूज़ कर देंगे, वो सब्सिडी चली जाएगी उनके हाथ से, तो इसलिए उन्होंने कहा है कि इलेक्ट्रिसिटी एक्ट जो है उसे रिपील किया जाए। उसके अलावा एक पेंशन स्कीम की भी इन्होंने बात की है कि दस हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाए फार्मर्स और लेबर फार्मर्स को जिनकी उम्र अट्ठावन साल से ज़्यादा है, उनको दस हज़ार रुपये पेंशन दी जानी चाहिए। ठीक है, ये बात है। हालांकि सरकार तो पुरानी पेंशन स्कीम्स को भी बहुत हद तक धीरे धीरे करके कम करना चाहती है, तो ये वाली डिमांड भी है, ये लगता नहीं है कि पूरी होगी क्योंकि भारत के ऊपर बहुत बड़ा भार है जो सैलरीज और पेंशन्स का, तो ये बहुत मुश्किल है इसका होना। उसके बाद है कि 2023 का जो लैंड एक्विजिशन एक्ट है उसको इम्प्लीमेंट किया जाए, क्योंकि आप जानते हैं कि जब सरकार या कॉरपोरेट जब लैंड एक्वायर करती है किसानों से किसी भी तरीके के एक रीसेटलमेंट, मतलब किसी भी तरीके के डेवलपमेंट वर्क के लिए, चाहे वहाँ पे सड़कें बने, रेलवे बने या कोई बड़ी इंडस्ट्री बने, तो उनको सरकारी रेट के हिसाब से जो है कंपनसेशन मिलता है, पैसा मिलता है उस ज़मीन का। लेकिन सरकार इतना इनफ पैसा नहीं देती है जो कि डिमांड है किसानों की। उनका मानना है कि भाई उनके कंसेंट के हिसाब से होना चाहिए, फेयर कंपनसेशन मिलना चाहिए, प्रॉपर रिहेबिलिटेशन मिलना चाहिए, रिसेटलमेंट के पैसे भी मिलने चाहिए। ऐसा नहीं है कि उनकी ज़मीन तो उनके हाथ से चली गई और उसके बाद वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। ठीक है, दसवीं डिमांड है कि penalise the corporations producing fake seeds. जो कॉरपोरेट फेक सीड बना रहा है, पेस्टिसाइड्स बना रहा है, फर्टिलाइज़र बना रहा है, इस तरीके के प्रोडक्ट बना रहा है जिसकी वजह से <clears throat> किसानों को नुकसान हो रहा है उनको उनको उनके ऊपर पेनल्टीज लगाई जानी चाहिए, उनको जो है बैन किया जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये है कि include the agriculture labour in the government employment guarantee scheme, जैसे मनरेगा जैसी स्कीम है जिसमें सौ दिन की, डेढ़ सौ दिन की, दो सौ दिन की अलग जैसे गारंटियाँ होती हैं रोज़गार की, उस तरह से जो मिनिमम वेज के ऊपर जो एग्रीकल्चर लेबर है उनको भी सालाना 200 दिन तक एम्प्लॉयमेंट मिलने की गारंटी मिलनी चाहिए। बारहवीं डिमांड आखिरी डिमांड है जिसमें इन्होंने कहा कि जो इंडिजीनियस पीपल हैं, जो हमारे नेटिव हैं, यहाँ के जो लोग हैं, उनको फॉरेस्ट, वाटर और लैंड्स के ऊपर अधिकार मिलने चाहिए। जैसे कि पांचवी अनुसूची में भारतीय संविधान में लिखा गया है, उनके ऊपर किसी तरीके का वायलेंस नहीं होना चाहिए कि फॉरेस्ट का इस्तेमाल करना, वाटर का और लैंड का इस्तेमाल करना, उनके ऊपर जो कई अलग अलग तरीके के कानून हैं उनको हटाया जाना चाहिए। लेकिन उन कानूनों के भी अपने अपने रीजन्स हैं, इसलिए वो कानून बनाए गए हैं, लेकिन किसानों को लगता है कि उसकी वजह से उनको नुकसान हो रहा है। इनमें जो मांगे मैंने आपको बताई, इनमें कितनी मांगे आपको जायज़ लगती हैं, कितनी नहीं लगती हैं, आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। किसान जब कोई प्रोटेस्ट करता है तो उसमें कई सारी डिमांडें डिमांड्स जो हैं वो बढ़ती चली जाती हैं। कुछ मांग आपको लगती होंगी कि ये अप्रोप्रिएट नहीं है, कुछ जैसे स्टेबल बर्निंग की बात आती है तो उसका कोई दूसरा सोल्यूशन निकालना चाहिए। ऐसा नहीं कि उनको ये कहे कि हम तो इस पर रहेंगे कि हम तो जलाएंगे ही जलाएंगे, कुछ और सोल्यूशन भी उसका सोचना जरूरी है। अब सरकार का क्या है इसके ऊपर नज़रिया, stance, बेसिकली रुख। सरकार कह रही है, यूनियन मिनिस्टर जो हैं उसने कहा कि भाई गारंटी जो है ना MSP के ऊपर वो पॉसिबल नहीं है, गारंटी नहीं दे सकते, MSP पे खरीदने की कोशिश करेंगे लेकिन गारंटी नहीं दे सकते। अभी agriculture union minister Arjun Munda हैं जो कि पहले ट्राइबल मिनिस्टर थे, इन्होंने कहा कि देखिए ये MSP की गारंटी के ऊपर अगर सरकार की बात करें तो अभी तो पॉसिबल नहीं है और हमें इसके सारे पहलुओं के ऊपर बात करनी होगी। तो बेसिकली अभी मूड में नहीं लग रही सरकार। अब देखते हैं ये प्रोटेस्ट जब चलता रहेगा आगे तो क्या उसके ऊपर बातें होंगी, ये बात है। उसके बाद है कि जब 2020-21 में हुआ था तो तीन फार्मिंग लॉज जो थे उनको रिपील करने की बात हुई थी, तो वो सरकार को बेसिकली रिपील करने पड़े थे। वो तीन बिल कौन कौन से थे? Farmer production trade and commerce bill, promotion facilitation act जिसे बोलता थे, एक एसेंशियल कमोडिटीज अमेंडमेंट एक्ट, एक था farmer empowerment and protection agreement act and price assurance and farming service act. ये तीन एक्ट थे जिनको सरकार को वापस रोल बैक करने पड़े थे। और इसके साथ ही सरकार ने उस समय ये कह दिया था कि हम आपकी जो भी crops हैं उनको MSP पे खरीदेंगे। इस बात को उन्होंने गारंटी देने के लिए हाँ भर दी थी, लेकिन वो हाँ अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हुई है पूरी तरह से, जिसकी वजह से जो है फार्मर्स वापस आ गए सड़कों पे। फार्मर्स की सिचुएशन जो कि मैं एक अलग वीडियो में भी आपको बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे मैं आपको आज़ादी के बाद की थोड़ी सी बात बता देता हूँ। कुछ बात, जब देश आज़ाद हुआ था तकरीबन देश की सत्तर प्रतिशत आबादी जो है, जो वर्क फोर्स थी वो खेती बाड़ी में इन्वॉल्व थी, एग्रीकल्चर फील्ड में इन्वॉल्व थी, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, बेसिकली लेबर वर्क में और डायरेक्टली खेती करने में, जिसकी जो है रिजल्ट के तौर पे चौवन परसेंट इंडियन इकोनॉमी का आउटपुट उसी एग्रीकल्चर से निकल के आता था, ठीक है। तो बेसिकली ये है, कह सकते हैं कि सत्तर प्रतिशत आबादी चौवन प्रतिशत इकोनॉमी को जनरेट कर रही थी, जो कि एक कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आप कह सकते हैं कि बैलेंस तो था। ऐसा भी नहीं है कि सत्तर प्रतिशत आबादी पाँच परसेंट दस परसेंट ही डेवलप कर रही है, एग्रीकल्चर इकोनॉमिक आउटपुट दे रही है, तो ठीक ठाक था काम। लेकिन अब क्या हो गया है पिछले कुछ दशकों में कि आज के समय देश की सत्तर प्रतिशत से वो आबादी तो पचपन प्रतिशत हो गई है जो कि आश्रित है कृषि के ऊपर, लेकिन वो पचपन प्रतिशत आबादी जीडीपी का सिर्फ अठारह परसेंट ही जो है कंट्रीब्यूट कर पाती है। मतलब खेती की स्थिति खराब तो हुई है। इसके और भी बहुत सारे पहलू हैं, क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है, सर्विस सेक्टर में हमने बहुत काम किया है और बहुत सारे और सेक्टर्स भी खुल गए हैं जिसमें डेवलपमेंट होता है। एग्रीकल्चर जो है वो एक प्राइमरी सोर्स नहीं रहा है। लेकिन ये भी एक बहुत बड़ा सच है कि भारत में किसानों की स्थिति बहुत ही खराब हुई है, बहुत स्थिति खराब हुई है। उनके पास जो है ज़मीन भी अब और डिस्ट्रीब्यूट हो गई है, अगली पीढ़ियों में बढ़ते बढ़ते ज़मीन बढ़ जाती है, किसानों के पास ज़मीन कम रही है, उनके पास जो है डेवलपमेंट कम बच, उनके पास रिसोर्सेज का एक्सेशन कम रहा है, पानी उतना नहीं रहा, बहुत सारे और भी पहलू हैं इन्वायरमेंट के जिसकी वजह से किसान जो है वो ख़राब स्थिति में है। और उसकी वजह से रिपोर्ट के हिसाब से, एनसीआरबी की रिपोर्ट के हिसाब से एक सौ चौवन किसान डेली भारत में सुसाइड कर रहे हैं। बड़ा ही दुख की बात है कि एक सौ चौवन किसानों को हर दिन भारत में सुसाइड करना पड़ रहा है, जिसमें पुरुषों की संख्या ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा है, महिलाओं की कम है लेकिन है वो भी है। तो ये तो बहुत बड़ी बात है। ओवरऑल सुसाइड रेट जो है वो चार परसेंट बढ़ी है दो हज़ार बाईस का ये डेटा बता रहा है कि इक्कीस से भी चार परसेंट बढ़ी है दो हज़ार बाईस में। तो over the period of time तो बढ़ती ही जा रही है सुसाइड रेट, कम होने की बजाय बढ़ रही है। इसका मतलब किसानों की स्थिति तो ख़राब है। तो ये बात है कि किसानों के इश्यूज बड़े पेचीदा हैं। हालांकि ये भी नहीं है कि MSP की गारंटी देने के बाद सारे इश्यूज खत्म हो जाएंगे। MSP तो एक, एक छोटा सा विषय है जो होना चाहिए, MSP मिलनी चाहिए किसानों को, मूल्य नियंत्रण भी होना चाहिए। अगर महंगाई की बात है बहुत ज़्यादा हो रही है कि किसानों से आप मान लो पच्चीस रुपये किलो के हिसाब से कोई अनाज खरीद रहे हैं और उसको आप सत्तर रुपये के हिसाब से बेच रहे हैं पर केजी के हिसाब से दो चार महीने अपने स्टोरेज में रखने के बाद, तो ये तो बड़ी बहुत ही खतरनाक बात है कि आप किस तरह से किसानों का तो शोषण कर रहे हैं कि उस जब वो किसान बेचने आता है तो कहता है कि नहीं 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 इतना अभी तो बहुत है, इतना इतना ही मिलेगा, लेकिन बेचने के टाइम पे आए तो आपने कुछ महीने स्टोरेज में रख लिया और आपने डिमांड एंड सप्लाई को कंट्रोल किया, कुछ समय सप्लाई नहीं रखी मार्केट में और आपने अपने महंगे दामों पे बेच दिया। तो ये जो चीज़ें हैं ये बहुत गलत हैं। ये भी समझना पड़ेगा कि फार्म्स के साथ और भी बहुत सारे स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम हैं और उनको भी संभाल समझाना पड़ेगा, संभालना पड़ेगा। कहीं पानी का इशू है, कहीं पे पानी एक्सेस में है, कहीं पे कम है, तो पानी कहाँ पे कितने बांध बनाने चाहिए, कितना पानी कहाँ पे होना चाहिए, डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं जिनको निकालना पड़ेगा। MSP देना एक सॉल्यूशन है, छोटी चीज़ों का सॉल्यूशन है, लेकिन एक ओवरऑल सॉल्यूशन नहीं है। भारतीय किसानों की स्थिति को जायज़ा लेने के लिए और उनकी स्थिति को बेहतर करने के लिए उनको कई सारी सहायताएं देनी पड़ेंगी, बहुत सारी मदद उनकी करनी पड़ेगी, ताकि हमारा अन्नदाता कहीं ना कहीं अपने आप को सुरक्षित महसूस करे। तो ये बहुत ज़रूरी है किसानों के लिए। और किसानों के इश्यूज़ को दबाने से काम चलेगा नहीं कि उनके खिलाफ बैरिकेडिंग कर दी। उनकी बातों का हल जो है, उन जहाँ पे बैरिकेडिंग, जब वो किसान वहाँ से चलते हैं तो आप रास्ते में जाके उनसे बात भी कर सकते थे बैरिकेडिंग लगाने के लिए। सरकार जो है वो हमारे लिए है, हम सरकार के लिए नहीं है, सरकार हमारे लिए है। चाहे वो हमारी कोई भी कम्युनिटी हो, चाहे आप स्टूडेंट हो, चाहे आप किसान हो। जब बैरिकेडिंग लगाई थी तो किसान का कोई मुखिया वहाँ पे जाके बात भी कर सकता था बैरिकेडिंग लगाने के बजाय। तो वो है कि आप उस इशू को दबाना चाहते हैं, आपकी मंशा क्या है, वो कोई भी हो, तो आपकी मंशा क्या है, आप दबाना चाहते हैं या उनकी चीज़ों को सुनना चाहते हैं और उनके ऊपर कुछ ना कुछ काम करना चाहते हैं। अगर आप बातचीत करेंगे तो जो डिमांड गलत हैं, जो demands नहीं होनी चाहिए, उनके ऊपर भी उनको समझा पाएंगे, कहेंगे कि ये अप्रोप्रिएट नहीं है, ये अप्रोप्रिएट है। तो जो अप्रोप्रिएट है उनको मानना ज़रूरी है और जो नहीं है उनको मानना, उनको समझा के हटाया भी जा सकता है। तो ये बात है, एक MSP देना या कोई भी एक वेव ऑफ दे देना मान लो लोन्स में, ये एक सॉल्यूशन नहीं है। उसके बहुत सारे बहुत सारे अलग अलग इश्यूज़ हैं, उन सभी को रिजॉल्व करना पड़ेगा। पंजाब में कोई एक इशू अलग होगा, कर्नाटका में कोई दूसरा होगा, राजस्थान में कोई तीसरा पानी का इशू होगा। उन सभी को कंसिडर करके उनके ऊपर सरकार को काम करने पड़ेंगे। ओके, तो ये जो कंटेंट है हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस और, और भी कुछ जगहों से मैंने लिया है, तो उनके लिए कर्टेसी। मिलते हैं अगले वीडियो में। और वीडियो में अगले मिलने से पहले मैं आपसे एक और इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा कि हमारी एप्लीकेशन जो है Success Plus Academy की, इसे भी आप ज़रूर इंस्टॉल करें, रेटिंग भी करें। साथ ही यहाँ पे आपको इन वीडियोस की पीडीएफ मिल जाएंगी, इनसे रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे, साथ ही Success Plus Academy के प्रीमियम कोर्सेज भी मिल जाएंगे। नए कोर्सेज मैं बहुत ही जल्दी आपके लिए लेके आने वाला हूँ, तो वो भी आपको यहाँ पे मिलेंगे। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next class.